इस वीडियो में मैं आपको सीकर्ट फिरोग की कटिंग और स्टिचिंग करना सिखाऊंगी बस आपको सुरू से लेके आन तक पूरी वीडियो को देखना है आपको वीडियो को स्किप करकर के नहीं देखना तब यह आप इस तरह की सीकर्ट फिरोग बना पाऊगे तो चली व गौपड़े को चारते में फोल्ड कर देना आपको उसके को कोने की तरफ से एक साइट से और şu मार्जने और आपको इसाइड काशनल लगाना है और आपको यह 17 WAT सीध़ कर देना है इतने कबड़े को आपको काट के अलग निकाल लेना है इत कि आपको सबसे पहले हैं पर सोल्डर के निसान लगाने हैं तो आपको साथ इंच पर निसान लगाना है सोल्डर का फिर आपको इस निसान के नीचे इंची टेप को रखना है और आर्म होल के निया आपको साड़े छे इंच तक एक सीधा निसान लगाना है आपको इसको निशान sings N fellows निचे अनिच्छ को रखना यहाँ पर आपको चेश्ट के निशान लगाना के जितनी बी चेश्ट है आपको कम 24-जे संक निए और उसके इंदर आपको अरोनिंट के मारचन लेना लगाना है यहां पर आपको निसान लगाना है यहां पर आपको इन निसानों को आपस में मिला देना है पिर आपको इन अर्म होल पर आना है यहां पर आपको इन निसान लगाना है आपको एक चोकोर बॉक्स बना देना है धाय इन चोड़ा और तीन इन निस लमबा आपको इसकी गले की गोलाई कर देनी है आप चाहें तो इंची टेप की मदस्ते भी पॉन इंची लेके इसकी गले की गोलाई कर सकते हैं पिर दुबारा आपको यही पे गले पे इंची टेप पो रखना है और आपको छेंच पे निसान लगाना है में जो हमारी चोली का फ्रेंट वाला गला है उसकी जो लंबाई रखूंगी वो में छेंच रखूंगी इस तरह से आपको चोकर बॉक्स बना देना है और इसकी भी आपको गोलाई कर देनी है जो छोटा वाला है वो हमारा बैक का गला है और जो बड़ा वाला है वो हमारे फ् आपको एक इंच लेके इस तरह से इसकी आपको गोलाई कर देनी है यहाँ पर आपको इस निसान को ब्ल को मिला देना है फिर आपको इसकी कटिंग कर देनी है इसकी कटिंग करने के बाद आप पोच के अंदर से इस पार्ट निकाल के अलग रख देना है यह हमारा बेक वाला पार्ट रहेगा छोली का और यह जो निसान लग रहे हैं इस पार्ट को आपको बिल्कुल इक सार्गत के बिछा लेना है यह जो हमने गले की लंबाई बढ़ाई थी इस निसान पे आपको इसकी कटिंग कर देनी है यह हमारी चोली का फ्रेंट वाला पार्ट रहेगा तो गले की कटिंग हो चिकी है फिर जो इसकी आर्म होल है इसकी आपको गोलाई कर देनी है आपको आदे इंच अंदर की तरफ क कटिंग करने हैं और जो मार्जिंग कान्षा नहीं है यहां आपको मिला देना है पीर आपको इस देब्ल में वोड़े हैं यहंगे सब्सकाइब को ऐसे गळाना है झाल जिए न सी नियुकले लौहरा तरफ शान king को यह तरह मिला देना है पिर विलानात देख तो आड़ों बैएंक ताकी हमारे दूसरे साइड में छप जाएं काप्ड को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको चौक की मदस से इन इसानों को गहरा कर देना है हमारी चोली के बैक वाले फेरेंट वाले दोनों पार्ट की कटिंग हो चुकी है मैं इसे साइड में रख दूंगी फिर आपको बाजू की कटिंग करने है तो बाजू की कटिंग के लिए मैंने ये कपड़ा काटके बीं इसे में वहां लिए हैं यह हमारा टाम र 250 में करते ना है और या इस्ट्रा कपड़ा आपको एक साइड में निकाल देना है मैं आपको इंछी टीप दिखाती है मैंने कितने कपड़े को चाड़ते है जिसाप को के यहां जो noon नीचे नीचे खुली साइड खुली साइड की तरफ तीन इंच पे निसान लगाना है आपको तीन इंच वाले निसान को धाई इंच वाले निसान से मिला देना है गोलाई देते हुए त्पिर कि आपको आना यहां पर आपको महुरी के निसान लगाने हैं जितनी आपको तीयार महुरी च्यूह फो आपको यहां पर लेनी है तो मुझे पांच इंच्य है तो मैं तил was और देड़ इंच को आपको इस केंदस लाइकी नी मारजन लेना है फिर आपको मारजन वाले निसान पर इंची टेप को रखना है और यहां आपको मिला देना है और चौक की मदद से आपको एक तिरचा निसान लगा देना है मैं आपको इसके महोरी पे निसान लगा के दिखा रही है मैंने दो इंच का जो निसान लगाया है यह मैंने बाजु के लिए बार्जिन लिया है फिर आपको इसके आर्म होल की गोलाई करनी है तो आपको इस तरह से आदेंच अंदर की तरफ को निसान लगाना है और यहां करने के बाद आपको खोलना है और यह दो ते जो है इन्हें आपको पकड़ के रखना है और यह जो हमने चौक की मदद से अनिसान लगाय। इसकी गोलाई करदेती हमने बाजू की इस निसान पर कुछ अन्हें कर देनी है और जह करने के बाद बाजू की आपको गोलाई वाले इस्ते में कट लगा देना है फिर आपको लेना है इसे आपको पहले डावले फोल्डно करने के बाद आपको कप्ड़ को ट्राइंग्ल सेंग में करदेना है ऊकर इस हुआ करे कि मैंने पडी को फोल्ड कर दियाया वह फे ने आपको जेकल नेट गदम मारी खुली हो है है और यह दो थे हमारी बंड है आपको यहां पर एपर आपको कमर निसान लगाने हैं आपकी इसलिफिạt आप लेना है अ में जैसकि कमर है हमारी 3030 के रहूंस कर अगरा को उन्हें से निगालें कितो होग्हाते जो कि एह फ्सक्राइब आफ इंच पर निसान लगाना है विए पो जफेर आपको लगाना है इंच बिने इंची तेपी přूल मैं आपको दियार निसान 14डम कर देना क्यORE तरहा है और इसाल कवरे वागर जहाईगी हुआ पिस्पर दिम्ग हुआ तो तीस के इंदर के चोदा इंच कम कर दूँगी तो बच्टा इंच के आपको सब्सक्राइब लेना है तो इस तरह से इस पूरे कपड़े के इंदर गोलाई में साद़ेस पर निसान लगाऊंगी फिर आपको इस निसानों को आपस में मिला देना है फिर आपको इंच टेप को रखना है यह जो बंद साइड है यहाँ पर आपको इसकी जो लंबाई है वो आपको 7 इंच बढ़ा देनी है आपको 7 इंच पे निसान लगाना है और इस निसान को आपको इस तरह से इहां मिला देना है को ने पर मैं आपको करके दिखाती है फिर आपको इसकी कटिंग करनी है तो आपको जो इसकी कटिंग करनी है वो आपको जो हमने नीचे निसान लगाया था लंबाई बढ़ा के इस निसान पर आपको इसकी कटिंग करनी है उपर से भी आपको इसकी कटिंग कर देनी है तो मैंने इसकी कटिंग कर दी है फिर आपको एसे खुलना है आप देख सकते हैं ये बंद साइड है इसे आफको केची की मदस्से अलग कर देना है अगल मांस कर दिया है थो हमारे दोनों घेरों के कटिंग हो चुकी है फिर ये जो घेरे में से नीचे का कपड़ा बचा हुआ है इस कपड़े को आपको इस तरह से बिल्कुल इक्सार करके फैलाना है इस कपड़े के अंदर से आपको गले पे लगाने के लिए तिर्ची पटी निकालनी है आप चाहें तो इंची टेप की मदर से दो इंच नाप के दो इंच पे निसान लगा के भी आप तिर्ची पटी निकाल सकते हैं इस तिर्ची पटी से हमारा गला बड़ी ही फिनिसिंग के साथ बन के तयार होगा और इस किंदर बिल्कुल भी जोल नहीं आएगा तो मैंने की तिर्ची पटी इस कपड़े के अंदर से निकाल ली है फिर आपको फ्रेंट वाले पाट को लेना है चोली का जो है और इस तिर्ची पटी को आपको डबल में फोल्ड करना है इसे आपको इहाँ पे रखना है गले पे और इसके अंदर आपको शलाई लगा देनी है फिर इसी तरह से रखना है और शलाई लगा देनी है सेम इसी तरह से आपको इस तरशी पट्टी पूरे गले पे लगानी है मैंने इसके पूरे गले पे पूरे पीछे की तरफ को पलड़ दी है और इस निसान पर आपको इसके अंदर लेश लगानी है तो मैंने इस साइड में लेश लगा दी है और यह जो उसका बेक वाला पाटे इसके अंदर मैंने तिर्ची पट्टी लगा दी है पीछी की तरफ को पलड़ दी है मैंने इसका विगला बना के तैयार कर लिया है पिर आपको इनके शोल्डर है वो आपको आपस में अटेज कर देने हैं आपको इनके इस तरह से मिला के रखना है कि दोनों की सीधी साइड ए लगी लसुत त्रह से monsters 2 कर दया है भीया को आपको ट्रोय पार्ट वाल आट आपको आपको तरीके से वेख उत्टे वींद संवर देल आपको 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 गेरा आच करना है वापको 10च मेलम आफ सबस्क एपने जब गार्च करी थी आपने घेरे के अंदर निकाल दूगी तो मैंने एक साइड में निसान लगादेना हैं पिर आपको इस तरह से डबल में फोल्ड करदेना है दोनों आन्म होल को सपड़े को आपको मिला के पकड़ना है और नीचे से भी विकुल मिला के पकड़ना है और इसे आपको डबल में फोल्ड कर देना है फिर आपको इसे इस तरह से करना है ताकि हमारे जो निसाने वो दूसरे साइड में भी छप जाएं देखें मैं आपको ख और इन दोनों पार्टों को आपको बिलुकुल मिला के पगड़ना है और इस निसान पे आपको इसके अंदर दोनों साइडों में सिलाई लगा देनी हैं मैं इसके दोनों साइडों में फिटिंग की जो सिलाई है वो मैंने लगा दी है फिटिंग की स्लाई लगाने के बाद आपको जो स्कुरोग का नीचे का घेरा है वो आपको फोल्ड कर देना है और इस पे आपको स्लाई लगा देनी है देखिए पहले आपको थोड़े से कप्ड़े को फोल्ड करना है फिर आपको इस डबल में फोल्ड करना है और इसके उपर आपको स्लाई लगा देनी है सेम इसी तरह से आपको फ्रोक का पूरा घेरा नीचे से फोल्ड करना है और आपको स्लाई लगा देनी है ढूरह कर दिया शोड़ करने के बाद आपको लेना है तोड़ी लेस को आपको डबल में फोल्ड कर देना है हूँ है। आपको लगा देनी है के पूरे घेरे पे आपको ये लेस लगा देनी है मैंने इसके पूरे गेरे पे ये लेश लगा दी है फिर आपको इसके ऊपर लेश के एक सलाई और लगा दे नहीं है आपको नीचे ताकि हमारी लेश जो है वो ऊठी ऊठी से ना रहे है बिल्कुल दब जाए मैंने इस लेश पर डबल सलाई लगा दी है फिर आपको बाजू वाले कपड़े को लेना है इसे आपको महोरी की साइड से फोल्ड करना है डबल में इस तरह से और इसके अंदर आपको सलाई लगा अदे तो मैंने असकी पूरी महोरी कर दी है ज्कुले स्ट अश्य यह पर उन देक हैं जांने के बद आपको मुहरी मोहरी के पूरी महोरी मैंने लगा है को सक यांद लगा दीए लेस लगा के बाद आपको जबे को डबल में पुल्ड करना है और आपको की खूट talkin' קन के न in situ लगाना यह फिर आपको महुरी 7 पर भी एक सायड में यह बाजू कर दी है और इसकेंदर बिल्कुल भी जोलनी है काफी फिनीशिंग के साथ हमारी बाजू लगी है मैं आपको दूसरे साइड में लगा के दिखाती में आपको किस तरह से लगानी है आपको फिरोग को तो उल्टा करना है बाजू को आपको सीधा करना है और जो इसका बीच वाला कटे आपकों के जो ठायर है इसका पर शर्ते और g- लगानी दोनों को आपको मिल्कुल दो उल्टा के पकड़ना है और इसके इंदर आपको स्लाई लगा देनी है बाजू टैज करते वाक्त आपको ध्यान रखना है कि आपने बाजू के जो गोलाई करी ते वह गोलाई वाला हिस्सा आपका प्रेंट वाले पाट की तरफ को आना चीए चोली के देखिए नीचे हमारा 1.5 इंच का मारजन है जो हमने चोली के अंदर लिया ता मारजन वाले कपड़े को आपको इस तरह से टिकोनी से में फोल्ड कर देना है और यह बाजू वाला मारजन उपर का जो है इसे भी आपको टिकोनी से में फोल्ड कर देना है और इसके अंदर सब्सक्राइब करने का तरीका पसंद आया है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल को अभी सिस्क्राइब करें हम आपके लिए इसी तरीकी की वीडियो लाते रहेंगे